Hi friends, very good afternoon to all of you guys. कैसे हैं आप सभी लोग? मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि सभी लोग अच्छे होंगे। पढ़ाई लिखाई भी आपकी लगातार बढ़िया से अनवरत चल रही है, कंटिन्यूस आप लोग एफर्ट डाल रहे होंगे। जिन्हें 2021 का एग्जामिनेशन देना है वो भी, जो 2022 का एग्जामिनेशन देना है वो भी, सभी लोग। चलिए, सभी लोग से उम्मीद है कि अच्छी अपनी पढ़ाई लिखाई कर रहे होंगे और हम लोग अपना प्रयास भी मिलकर के भी जो काम कर रहे हैं वो हम लोग करते भी रहे हैं। पिछले दिनों आप लोगों ने देखा था कि हम लोगों ने उम्मीद कर रहा हूँ सभी लोग अच्छे होंगे, पढ़ाई लिखाई भी आपकी लगातार बढ़िया से। अभी आ, हम लोगों ने कुछ दिन पहले ट्राइब्स ऑफ इंडिया के बारे में बात किया था, ट्राइब्स ऑफ इंडिया के ऊपर। ट्राइब्स ऑफ इंडिया के बाद हमें बात करना था कुछ इंपॉर्टेंट जो ट्राइब्स हैं वर्ल्ड के, उनके बारे में बात करें ताकि जो ट्राइब का पोर्शन वो हमारा खत्म हो जाए। तो हमने देखा था पिछले क्लास में जो हम लोगों ने चर्चा करी थी वो क्या था इन ट्राइब्स ऑफ इंडिया के ऊपर। आज हम जो कुछ इंपॉर्टेंट ट्राइब्स हैं जो कि वर्ल्ड कंटेक्स्ट में जो जाने जाते हैं, जो अक्सर आपके एग्जामिनेशन में आपको देखने को मिलेंगे, उनके बारे में बात करेंगे। कुछ के बारे में डिटेल से प्रॉब्लम जानेंगे, कुछ के बारे में उनका लोकेशन भी हमारे लिए काफ़ी होगा, आ, उस सभी के बारे में हम लोग अभी चर्चा कर लेते हैं जो कि हमारे एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है। चाहे आप यूपी यूपीएससी दें या आप सिविल सर्विसेज में स्टेट लेवल पे दें, चाहे यूपी पीसीएस दें, बिहार दें, झारखंड दें, हरियाणा दें, कुछ भी दें, जो भी आपके आसपास का एग्जामिनेशन हो रहा है वहाँ देखेंगे। सीडीएस सीएपीएफ में भी आपको ये सवाल, आपको प्रश्न देखने को मिल सकता है और मिलता भी रहा है, हमेशा से मिलता रहा है। तो हम इन सारे प्रश्नों को हम लोग देख लेते हैं, इन सारे टॉपिक्स को भी हम लोग कवर अप कर लेते हैं ताकि हमारे पास एक हॉलिस्टिक जो है हमारे पास है, ठीक है, वो आपके पास जो ट्राइब का है वो हमारे पास एक डॉक्यूमेंट आ जाए। ठीक है सर एंड मैम, सो आइए फटाफट आ जाइए सर। सो आज आपका प्रीलिम्स जो Sure Shot for prelims 2021 चल रहा है वो सुबह 10 बजे और शाम के 7 बजे चला, लेकिन कल आपकी क्लासेस नहीं हुई थी और आज सुबह की क्लासेस नहीं हो पाई हैं, शाम की क्लासेस होंगी। तकनीकी कारण से नहीं हो पाया था क्योंकि कुछ इश्यूज था जिसकी वजह से रिजॉल्व नहीं हो पाया था, तो आज इसलिए सुबह हो नहीं पाया, अदरवाइज I was already कि आपकी क्लासेस हो। बट एनीवेज ये अभी आपका शाम के 7 बजे से आपका शाम के 7 बजे जैसा होता है वो प्रोवाइडेड कि वो अभी क्लासेस लाइव हो जाए, अगर हो जाता है तो शाम के 7 बजे क्लासेस होंगे। वो टेक्निकल इशू अगर रिजॉल्व हो जाता है तो हो जाएगा शाम के 7 बजे क्लासेस आपकी। सो Sure Shot हम लोग बात कर रहे थे, ये हो गया आपका। जस्ट एक मिनट जरा माफ कीजिएगा।
It's a brief introduction about me, ये छोटी सी जानकारी मेरे बारे में, इस जानकारी को भी आप लोग देख लीजिए, ठीक है। So it's a small piece of information about me, छोटी सी जानकारी मेरे बारे में। So more than 10 years of teaching experience and I was in the, uh, uh, ad hoc teacher panel of Delhi University etcetera, ठीक है। एंड ये हमारे पास Telegram Group है, इसे आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा। You must join this Telegram group polity Guru का। इसके अलावा ये सारी क्लासेस अपनी होती रहती हैं, इन्हें भी आप देख लीजिएगा। एंड 2 जून से ये सारी बैचेस यानी कि कल से शुरू हुए हैं, इन बैचेस को आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। You people can join them, ठीक है, यूजिंग माई कोड। प्लस और आइकॉनिक दोनों ही आपके पास अवेलेबल होता है। प्लस में लाइव क्लासेस होती हैं, स्ट्रक्चर्ड कोर्सेस हैं, वीकली टेस्ट है, अनलिमिटेड एक्सेस है, personal guidance, test analysis, experts guidelines, study material and study planet, इतनी सारी चीज़ें आपको देखने को मिलती है, right sirs and ma'ams. And ये आपके पास सब्सक्रिप्शन के लिए अगर आप जाते हैं तो जीएस का और ऑप्शन का ये सब्सक्रिप्शन है, आइकॉनिक का भी, जिसपे अभी आपको 10% मिला था। कल तक जिन लोगों ने ले लिया, thank you very much उन लोगों का, आ, उन्हें 35% डिस्काउंट मिला होगा। एंड अभी जो है वो आपने देखा होगा, तो ये आपके पास जो डिस्काउंट है वो मान लीजिए 10% डिस्काउंट है available, right sirs and ma'ams, ठीक है sir. So we can go for this sir. तो प्लस हर आइकॉनिक के लिए आपको 10% का डिस्काउंट मिलेगा यूजिंग माई कोड PAWAN10 का कोड अप्लाई करें, you will get 10% discount, right sirs and ma'ams. चलिए नेक्स्ट सर, ये, ये Unacademy सिविल सर्विसेज चैंपियनशिप का प्रोग्राम चल रहा है, ठीक है ना, इसको भी आप लोग देख सकते हैं, ठीक है, वॉच कर लें। ये आपका विन स्कॉलरशिप का प्रोग्राम है, ये भी आपके पास है। एंड इंडिया के one of the best educator के साथ पढ़ने का मौका मिलता है। चलिए आज ये major tribes of the world के बारे में हम लोग बात कर लें। What are these tribes? Do not belong to biological groups that but represents the socio culture groups. अब ये देखिए क्या है कि जो ट्राइब्स होते हैं ना, ये कोई पर्टिकुलर बायोलॉजिकल ग्रुप नहीं है, ठीक है, कोई पर्टिकुलर बायोलॉजिकल ग्रुप के बारे में बात ना करें, बल्कि ये जो इनका रिप्रेजेंटेशन होता है एक सोशियो कल्चरल ग्रुप होते हैं, इनकी अपनी एक सामाजिक और सांस्कृतिक अपनी साम्यता होती है, सोशियो कल्चरल ग्रुप्स होते हैं। Tribes are the groups of those people who are closely related to one another by social customs and cultural traditions, ठीक है ना। और ये वो लोग होते हैं जो एक दूसरे से सामाजिक, आ, कस्टम्स और जो सांस्कृतिक जो परंपराएँ हैं उससे ये आपस में जुड़े हुए होते हैं, ठीक है। They are, uh, uh, in this way they are connected to each other. So ये बायोलॉजिकल ग्रुप से ज्यादा ये एक सोशियो कल्चरल ग्रुप होते हैं जो अपने में सामाजिक और सांस्कृतिक ये क्या रखते हैं, अपने साम्यता रखते हैं, ठीक है। सो साम्यता रखते हैं, राइट सर एंड मैम्स। ओके, नहीं एक एक करके हम सारे, आ, इसको, आ, ट्राइब्स को देख लेते हैं। पहले एक ज्योग्राफिकल लोकेशन देखते हैं। देखिए ट्राइब्स को, जो ट्राइब्स हैं वो पोलर एंड कोल्ड रीजन में होते हैं, पोलर एंड कोल्ड रीजन में रहते हैं, पोलर एंड कोल्ड रीजन में रहते हैं, जैसे एस्किमोज, सैमियोड्स। अगर हम बात करें जो एस्किमोज हैं ना, इन्हीं के कुछ, कुछ, आ, कुछ क्षेत्रों में इन्हें सैमियोड्स के नाम से, सैमियोड्स के नाम से भी बोल जाने जा, आ, जानते हैं। सो एस्किमोज और सैमियोड्स, ठीक है, ये are living in the polar और the cold region. दूसरा ज्योग्राफिकल लोकेशन देखें उससे पहले ये देख लीजिए कि ये जो कोल्ड रीजन है, जैसे कि आपको आर्कटिक का ये क्षेत्र दिखाई दे रहा है, इस रीजन में आप देखेंगे ये जो रीजन है यहाँ पे एस्किमोज आपको देखने को मिलेंगे, ये इसके एस्किमोज का ये उनका ये प्लेस है, ठीक है, राइट। इसके अलावा जो कुछ ऐसे हैं जो ट्राइब्स हैं जो इक्वेटोरियल डेंस फॉरेस्ट में होते हैं, इक्वेटोरियल डेंस फॉरेस्ट में, जैसे पिग्मी हो गया, सेमांग हो गया, सकाई हो गया, ये लोग क्या है, ये देखते हैं इक्वेटोरियल जो है आपके पास में होते हैं, ये पिग्मी हो गया, सेमांग हो गया या सकाई हो गया, राइट। अब ये देखिए ये कुछ <clears throat> ट्राइबल रीजन के लोकेशंस हैं। आइए major tribes of the world में हम लोग बात कर लेते हैं। फिर कुछ जो है ड्राई एंड हॉट जो डेजर्ट्स है वहां आपको मिलेंगे, जैसे कि बुशमैन, बुशमैन आपको मिलेगा ड्राई और हॉट डेजर्ट्स वाले रीजन में, ये उनके कुछ जो है रहने के जो प्लेसेस है वो दिख रहा होगा। कुछ जो ट्राइब्स हैं आपके पास ट्रॉपिकल ग्रासलैंड में देखने को मिलेंगे, जैसे मसाई, बद्दो वगैरह है, ये देखने को मिलेगा। इसके अलावा कुछ जोग्राफिकल लोकेशन अगर हम और देखें, ये मसाई है जो कीनिया में आपको देखने को मिलता है, these are the Masais, ठीक है, ये देख पा रहे होंगे। इसके अलावा देखेंगे कुछ टेम्परेट ग्रास ग्रासलैंड में आपको देखने को मिलेगा, जैसे कि खिरगीज टेम्परेट ग्रासलैंड में होगा। इसके अलावा अगर हम देखें, बात करें अगर हम, तो कुछ ट्राइब्स हैं जो कि आपको मिलेंगे कहाँ पे, जो माउंटेनियस या प्लेटो रीजन में होंगे, यानी कि जो पहाड़ों पे जो बिल्कुल दुर्गम क्षेत्र होते हैं, दुर्गम क्षेत्र होते हैं, इनएक्सेसिबल होते हैं माउंटेनियस एंड प्लेटो रीजन, वहां देखने को मिलेगा। भील हो गया, संथाल हो गया, गोंड, मीना, नागा एटसेट्रा। तो ये सारे के सारे जनजाति यहाँ पे देखने को मिलेंगे, राइट सर एंड मैम्स। चलिए आगे आ जाइए। अभी एक एक करके सबके बारे में हम लोग बात करना शुरू करते हैं। So this is first your Eskimos. ये पहले कौन है, एस्किमो के बारे में बात करें। ये जो एस्किमो है इसका जो शाब्दिक अर्थ होता है, इसका मतलब ये होता है कि वो लोग हैं जो मीट खाने का काम करते हैं। एस्किमो जिसका लिटरल मीनिंग होता है one who eats raw meat, ठीक है ना। रॉ मीट में जैसे ही क्या खाएंगे तो आसपास के लोकेशन में जो उनको मिलता है, क्योंकि आप जानते हैं कि आर्कटिक प्रदेश में रहते हैं, कोल्ड रीजन में रहते हैं, पोलर रीजन में रहते हैं, तो इनके पास ईट फिशेस, ये फिश खाएंगे, वेल्स खाएंगे, polar bear, sea lion, hare, wolf, walrus, इन सबों का ये क्या कहते हैं, बिना पकाए हुए इनको ये खाने का काम करते हैं, just because of geographical conditions, ठीक है ना, क्योंकि आप जानते हैं बिल्कुल एक्सट्रीम कंडीशन में ये रहते हैं, तो पकाने की बड़ी समस्या होती है, तो ये लोग क्या करेंगे, ये इसे कच्चा ही खाते हैं। तो इसलिए एस्किमोज को हम लोग जो है शाब्दिक अर्थों में क्या बोलते हैं, वो उनका जो शाब्दिक अर्थ है उसका मतलब होता है कि वे लोग जो कि कच्चे मांस को खाते हैं, हु ईट्स रॉ मीट, ठीक है, ये हमने देख लिया। इसके अलावा देखेंगे कि जो रीजन्स ऑफ एस्किमोज हैं ये कहाँ मिलते हैं, कहाँ देखने को मिलता है। तो रीजन्स ऑफ जो एस्किमोज है वो आप देखेंगे क्या, ये limited to Arctic and tundra region में आपको देखने को मिला from they very belonging their beginning, ठीक है ना। एस्किमोज जो हैं ये शुरू से ही जो है आर्कटिक प्रदेश में रहेंगे, टुंड्रा क्षेत्रों में आपको देखने को मिलते हैं। इनका जो रीजन है जहां पर इनका हैबिटेशन होता है that is called Arctic place और a tundra region in the very beginning, since the very beginning, right sir and ma'ams. तो शुरुआत से ही ये क्या करेंगे कि ये जो है आर्कटिक प्रदेश में, टुंड्रा प्रदेश में ये रहते हैं।
इन दिस रीजन अगर हम लोग बात करें तो इनका जो एक्सटेंशन कुछ है वो अलास्का में टू बेरिंग स्ट्रेट तक दिखाई देगा, बेरिंग स्ट्रेट तक दिखाई देगा, अलास्का, ठीक है ना। अलास्का जो है is from Alaska to Bering Strait, ठीक है। In this region there extension is from Alaska to Bering Strait. Alaska आप जानते हैं यूएस में आ जाता है, अलास्का का जो पार्ट है। They live in Alaska, Canada, Greenland in the region of the North Siberia, ठीक है ना, in the region of North Siberia. तो Alaska, US, Canada, Greenland, Alaska that is in US, Greenland and in the regions of the North Siberia. ये पूरा का पूरा जो ज्योग्राफिकल लोकेशन है जो आपने अपर पार्ट देखा था, ये यहाँ पे आपको ये देखने को मिलते हैं, ठीक है सर। चलिए नेक्स्ट आइए हम लोग बात करें। So some group of these tribes also live in Aleutian Islands, ठीक है ना, एंड स्कैंडिनेविया। आप एल्यूशन आइलैंड को आप देखेंगे कि जैसे थोड़ा सा पार्ट निकला हुआ है, एकदम कौवे के चोच के तरीके से आपको दिखाई देगा ये एल्यूशन आइलैंड, यहाँ पर भी आपको देखने को मिलता है। तो इसके लोकेशन को भी आप लोग देख कर रखेंगे। तो some groups of this tribe also live in Aleutian Islands and Scandinavia, Scandinavia में। अब इसके फीचर्स क्या क्या हैं? अब ये जो, जो एस्किमोज हैं, जो एस्किमोज हैं ये जो है सो मंगोलॉइड, यानी जो मंगोल जाति के लोग हैं, मंगोल पीपल, उनसे इनका कनेक्शन है। Eskimos tribe is related to Mongol race, ये मंगोलॉइड है, ये मंगोल जाति से बिलोंग करते हैं, मंगोलियंस हैं ये। इनका जो फेस के बारे में देखें, इनको पहचानना अगर हो तो इनका जो फेस होता है ये होता है वाइड, काफी चौड़ा फेस होगा इनका, एंड फ्लैट होगा, जो है वाइड चौड़े होंगे, वाइड और जो फ्लैट फिगर्स होंगे, यानी कि जो फीचर्स होते हैं वो बहुत शार्प नहीं होंगे, ठीक है। Colour of the skin is yellowish, और इनके जो कलर जो होगा, स्किन का जो टेक्सचर होगा that will be yellowish, हल्का येलो कलर का होगा, ब्राउन होगा, हेयर क्लमसी होंगे, बिल्कुल क्लमसी टाइप के, and black, and height medium होगा इनका, बहुत ज्यादा हाइट के नहीं होंगे। नोज भी इनके फ्लैट्स होते हैं, आईज डीप होंगी, काफी डेप्थ होगी आईज में, चॉकलेट कलर एंड स्लैंटिंग ये इनका होगा, ठीक है ना। सो आईज के बारे में बताइए, आईज डीप होंगी, चॉकलेट कलर होगा, स्लैंटिंग होंगे। इसके अगर बात करें तो जो बॉडी का बिल्ट होता है इनका वो स्ट्रांग होंगे एंड मस्कुलर्स होंगे, and their behaviour is simple, और अपने जो सोशल बिहेवियर है उसमें इनका जो बिहेव होगा that will be very simple, बहुत ही साधारण होंगे। They maintain their stability, seriousness and intelligence, ठीक है ना। ये क्या करेंगे, अपनी स्थिरता, गंभीरता और इंटेलिजेंस को मेंटेन करके रखते हैं। So they are very wise people, क्योंकि यहाँ रहते भी हैं वो, ठीक है, ठीक है। नहीं प्रिया आज नहीं लगा, मैंने बताया भी था आप लोगों को, अभी आप लोगों ने सुना नहीं है शायद, मैंने बता दिया था आज तकनीकी कारण से, कल तो कुछ इश्यूज थे इसलिए नहीं हुआ, आज आज तकनीकी कारण से नहीं हो पाया था कुछ, ठीक है। होपफुली अभी भी सात बजे का नहीं लगा है, सात बजे की क्लास हो सकता है कि अभी अगर वो होगा लाइव हो जाएगा, वो टेक्निकल इशू अगर रिजॉल्व हो जाएगा तो अभी थोड़ी देर में क्लास के बाद आपकी क्लास वो लाइव हो जाएगी, ठीक है। सो अभी आप देख लीजिएगा, थोड़ी देर में पता चल जाएगा आप लोग। अदर नेम्स ऑफ एस्किमोज के बारे में अगर बात करें तो देखिएगा जो एस्किमोज हैं इन्हें डिफरेंट एरियाज में डिफरेंट नेम से जाना जाता है एस्किमोज को। कनाडा और ग्रीनलैंड में इसको हम लोग बोलते हैं कनाडा, और जो ग्रीनलैंड है इसको इसमें यहाँ बोलते हैं एस्किमो। स्कैंडिनेविया में इसको बोलते हैं लैप्स, नॉर्थ साइबेरिया में बोलेंगे सैमोयोड्स, याकुट, चाकाची, अंतुंग। तो इनके डिफरेंट नेम है, डिफरेंट ज्योग्राफिकल लोकेशन में, लोकेशन तो एक ही उनका है लेकिन डिफरेंट रीजन्स में इनके नाम अलग अलग हैं, ठीक है। लैंग्वेज में बात करें तो उनकी जो भाषा है, जो एस्किमोज बोलते हैं उसको बोलते हैं एल्यूट। एल्यूट ये कुछ ऐसे शब्द हैं जो शब्द केवल हैं, उनको आप लोग को ध्यान में रखना है कि what is aleute, ठीक है ना, या जो एस्किमोज की भाषा है उसे क्या बोलते हैं, what is the language of Eskimos, that is called Aleut. तो ये इन चीजों को आप थोड़ा याद रखें क्योंकि कई बार कुछ स्टैटिक पोर्शन से भी क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में आते हैं, ज्योग्राफिकल तो है ही है, ह्यूमन ज्योग्राफी का एस्पेक्ट है, ठीक है, बहुत रेयरली पूछता है बट ये समटाइम्स पूछ लेता है, कई बार ये जीके में भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। एल्यूट क्या है, what is this Aleut? तो Aleut is a language, language of whom, this of Eskimos, तो एस्किमोस का ये, ठीक है। मूवमेंट अगर बात करें तो ये क्या करते हैं, इनके पास एक नाव होती है, ठीक है ना, जो नाव होती है एस्किमोस को, उसको हम लोग बोलते हैं कयाक, इसको हम लोग बोलते हैं कयाक। इनके पे एक कार्ट होता है, कार्ट गाड़ी जिसको बोलते हैं हम लोग, व्हील, विदाउट व्हील, जिसमें कोई व्हील नहीं होता है, जो कि बर्फ के ऊपर, आइस के ऊपर में क्या करता है, वो मूव करता है, वो स्लिप करता रहता है। सो a cart without wheel that moves on ice and which is drawn by dogs और कैरिबू, ठीक है ना, कैरिबू या डॉग के द्वारा खींचा जाता है, जिसको जो है क्या, जो एस्किमोज बोलते हैं स्लेज, ठीक है। ये स्लेज आपने देखा भी होगा कई बार, आप सांता वांता को देखते भी होंगे, जब आता है तो सांता भी जो है सो कई बार ये स्लेज को घूरता, खींचता रहता है, ठीक है ना। चलें सर, ठीक है, चलिए राइट। उसके देखिए हाउस इनका क्या है, इनके जो घर बनते हैं, जो इनके बर्फ के बने हुए घर होते हैं, इनको बोलते हैं igloo. So igloo is their house and is made of snow, ठीक है, ये बर्फ का बना होता है। दूसरा इनका जो घर होते हैं ना, उसमें बोन्स का प्रयोग किया जाता है। हाउसेस जो होते हैं बिल्ट फ्रॉम बोन्स, जिनको हम लोग बोलते हैं करमाक, this is called करमाक, this is called करमाक, राइट सर एंड मैम्स। चलिए करमाक ये हो गया। <clears throat> अब आइए दूसरा है पिग्मी। पिग्मी दूसरा जो है हमारे पास जो जनजाति है, जो ट्राइब है, उनके बारे में लोग बात करें, ये अफ्रीका में मिलता है। तो जो अफ्रीका में जो इनका लोकेशन है वो सेंट्रल या वेस्टर्न अफ्रीका होता है, सेंट्रल या western Africa, in the Democratic Republic of Congo, Congo में Brazzaville, Cameroon, Gabon, Central Africa and Rwanda, Burundi and Uganda में मिलता है, ठीक है ना। तो इनका जो लोकेशन है वो सेंट्रल एंड वेस्टर्न अफ्रीका है, ठीक है ना। अफ्रीका में सेंट्रल एंड वेस्टर्न अफ्रीका इनका जो लोकेशन है जहां ये रहते हैं, इनका हैबिटेशन है, that is called central and western Africa. इन जगहों में ये आपको देखने को मिलेंगे, राइट सर एंड मैम्स, ठीक है। नेक्स्ट आइए, ये क्या होते हैं, ये जो लोग हैं ये फॉरेस्ट ड्वेलर्स होते हैं, ये जंगलों में निवास करते हैं, फॉरेस्ट ड्वेलर्स होते हैं, ठीक है ना। And they live by hunting animals, और इनका जो है शिकार इनका मुख्य पेशा होता है, शिकार करेंगे ये। Pygmy people people see their rain forest homes threatened by logging and are driven out by the settlers, ठीक है। और अभी देखेंगे इनका जो इलाका है, जो रेन फॉरेस्ट होम है, ये यहाँ देखेंगे अतिक्रमण होना शुरू हो गया है। यहाँ पे देखेंगे जो बाहर से लोग हैं वो आकर के जो सेटलर्स हैं वो क्या करेंगे, इनके इलाके में इंक्रोचमेंट का काम करेंगे। सो पिग्मी, पिग्मी पीपल्स हैं, see their rain forest homes threatened by logging, ठीक है ना, यानी जंगलों की कटाई हो रही है, and driven by the settlers. In some places they have been evicted and their lands has been designated as national parks. और कई जगहों पे देखेंगे क्या कि इनकी जो जमीनें हैं वहां पर नेशनल पार्क का डेवलपमेंट किया जा रहा है, इसकी वजह से भी इन्हें क्या किया जाए, डिस्प्लेस होना पड़ रहा है। तो इनका जो मेन होमलैंड है इसके पीछे दो तीन कारण हो गए कि एक जो रेन फॉरेस्ट इनका होम है वहां पर लॉगिंग की एक्टिविटी की वजह से, जो बाहर से लोग आए हैं उनकी वजह से, सेटलर की वजह से, और दूसरा यहाँ देखेंगे क्या कि इनकी जो लैंड्स है उनको ले लिया गया है और यहाँ पर नेशनल पार्क जैसे चीजों को यहाँ डेवलप किया जा रहा है, इसकी वजह से इनके लाइफ को या इनके होमलैंड को डायरेक्टली थ्रेट देखने को मिल रहा है। So pygmy that is in central and western Africa and these are the reasons, that's it. इससे ज्यादा उसमें करने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट है सेमांग। सेमांग के बारे में बात करें तो ये मलया पेनिनसुला में आपको देखने को मिल रहा है, that is called Malaysia. Malay peninsula में आपको देखने को मिलेंगे, मलय पेनिनसुला में, ठीक है। सो मलय पेनिनसुला या मलेशिया बोले, और इनकी जो भाषा होती है वो एस्ट्रो एशियाटिक लैंग्वेज होती है, एस्ट्रो एशियाटिक लैंग्वेज इनकी जो भाषा है ये बोलते हैं वो है ऑस्ट्रो एशियाटिक लैंग्वेज। और इनका जो पॉपुलेशन है वो एस्टिमेटेड है somewhere around 2000 in the early twenty first century, यानी जो 21वीं सदी की शुरुआत हुई थी उस वक्त अगर देखें तो इनकी आबादी बहुत कम हो गई है और ये मात्र 2000 के आसपास है, समवेयर अराउंड 2000 वाली, ठीक है। अभी तो और भी इनकी आबादी कम गई होगी। तो their population was to be around 2000 in the early twenty first century. Malay peninsula में या मलेशिया आप इसको बोल दें, यहाँ पर है ये, और इनकी जो भाषा है वो एस्ट्रो एशियाटिक लैंग्वेज बोलते हैं। They are traditional nomadic hunters, और ये क्या है, यायावर है, नोमैडिक हंटर्स हैं, यूजिंग जो है ब्लो गन्स। ब्लो गन्स आपने देखा होगा कि लंबा लंबा तुड़ही जैसा डंडा होता है, उसमें फूंक मारेंगे और उसे छोटा मोटा शिकार करते हैं। तो इनके पास यूजिंग क्या होता है, ब्लो गन्स होते हैं, ब्लो गन्स होते हैं ताकि ये क्या करें, छोटा छोटा शिकार कर सकें। एंड गैदरर्स हैं of wild roots and the fruits, ठीक है, ये आप देख पा रहे होंगे इनको, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है Bushman. Bushman is very important, ठीक है ना, ये भी अफ्रीका की जनजाति है, that is Bushman, that is also very very important, ठीक है सर्स एंड मैम्स, ठीक है, ठीक है। सो बुशमैन देख लेते हैं। Bushman are the oldest inhabitants of southern Africa, ये सदर्न अफ्रीका में होते हैं, जो यहाँ पर लगभग बीसों हजार साल से यहाँ रह रहे हैं, ठीक है। तो बुशमैन हो गया आपके पास, ये आपका सदर्न अफ्रीका में हो गया, सदर्न अफ्रीका में, southern Africa, not South Africa, southern Africa, ठीक है। अब देखेंगे सदर्न अफ्रीका में जो बोत्सवाना है, वहां पर कालाहारी जो डेजर्ट है, ये कालाहारी डेजर्ट इनका मेन मूल स्थान है जहां पर ये होते हैं, जो कि बोत्सवाना में है, बोत्सवाना, ठीक है। सो अगर ज्योग्राफिकली बात करें तो ईस्टर्न अफ्रीका में है, नॉर्दर्न अफ्रीका में है, वेस्टर्न अफ्रीका में है, सेंट्रल अफ्रीका में है या सदर्न अफ्रीका में है, तो ये सदर्न अफ्रीका में हो गया। कंट्री वाइज बात करें तो ये बोत्सवाना हो गया। और ये जो है अगर देखें यहाँ पर पर्टिकुलर बात करें तो कालाहारी डेजर्ट में ये पाए जाते हैं, कालाहारी डेजर्ट में होता है Bushman. And they are hunter and gatherers, ठीक है। They make their own temporary homes from wood that they gather, ठीक है ना। और ये अपने क्या करेंगे, टेम्पररी होम्स बनाएंगे, ठीक है ना, टेम्पररी होम्स बनाएंगे, ठीक है, अस्थायी जो घर बनाएंगे जो कि वुड का बना होता है, वुड का, वुड का that wood that they gather, ठीक है, जिसको ये इकट्ठा करते हैं, लकड़ी के बने हुए होते हैं। Bushman, Bushman had their homelands, ठीक है, इनका जो, जो घर है, जो गृह स्थान है, होमलैंड है, invaded by cattle herding Bantu tribes, ठीक है ना। तो यहां पर क्या होंगे कि एक जनजाति होता है बांतू ट्राइब्स। बांतू ट्राइब्स क्या होते हैं, यायावर होते हैं ये भी, ये इनके बुशमैन के इलाके पर अटैक करते हैं, इन्वेड करते हैं, ठीक है ना। So Bushman tribes from around one fifty, one hundred, one thousand five hundred years ago and by white colonist over the last few hundred years. तो अब ये जो बुशमैन है, इनका जो होमलैंड है, तो इनको देखेंगे क्या, काफी लंबे समय से, लगभग 1500 साल पहले से जो एक बांतू ट्राइब होता है, ये इनके इलाके में क्या करता है, अटैक करेगा, इन्वेड करेगा। और हाल के वर्षों में अगर आप देखेंगे तो जो अंग्रेज लोग हैं, जो उन्होंने औपनिवेशीकरण करना शुरू किया, कॉलोनाइजेशन करना शुरू किया, उसके देखेंगे लास्ट फ्यू हंड्रेड ईयर्स में आप देखेंगे कि व्हाइट जो कॉलोनिस्ट होते हैं वो इनके इलाके में आकर अटैक करना शुरू करते हैं, ठीक है, जिसकी वजह से इनका जो होमलैंड है वो कॉन्ट्रैक्ट सिंक करता चला जा रहा है।
From that time they face discrimination, eviction from their ancestral lands, ठीक है। और तब से जब से खासकर ये कॉलोनिस्ट आए हैं, जो अंग्रेज आए हैं इन इलाकों में, इसके वजह से ये क्या कर रहे हैं, काफी भेदभाव का शिकार है अपने ही जमीन पे, अपनी ही जगह पे। इनका जो है अपनी जगह से इनको जो है मूव करवाया जा रहा है, जो उनकी पैतृक जगह है जहां पर ये रहते रहे हमेशा, वहां से इन्हें जो है सो निकाला जा रहा है। Murder and operation amounting to a massive तो अनस्पोकन जिनोसाइड बोलते हैं, जिसको हम बोल सकते हैं अगर यहाँ पर मैं अनस्पोकन जिनोसाइड ऐसा देखने को मिलता है, विच रिड्यूस देम जो है in numbers from several millions to 1 lakh, ठीक है ना। अब इनकी संख्या काफी ज्यादा होती थी, लेकिन अब इनकी संख्या घट करके लगभग 1 लाख के आसपास रह गई है। नेक्स्ट आ जाइए मसाई, मसाई जनजाति के बारे में बात करें। मसाई जो मसाई जनजाति है इसके बारे में बात कर दें। मसाई जो है कीनिया में यानी कि ईस्ट अफ्रीका में देखने को मिलता है। Maasai famous as herders and warriors once dominated the plains of East Africa, Kenya में। तो अगर ये लोकेशन पूछे तो ईस्ट अफ्रीका में मसाई होते हैं, और ये ऐसे बात करें country wise that is called Kenya, ये कीनिया में देखने को मिलेगा, ठीक है। और ये जो होते हैं ये बहुत ही अच्छे वॉरियर्स होते हैं, यानी कि युद्ध कला में निपुण होते हैं, हर्डर्स होते हैं, चरवाहे होते हैं, हर्डर्स एंड वॉरियर्स होते हैं। Once dominated the plains of Eastern Africa, ठीक है ना, ये कभी ईस्ट अफ्रीका में डोमिनेट करते थे। Maasai culture is centre around the belief that god Engai and Enkai in the tribes Maa language, ठीक है ना। जो मसाई कल्चर है इनके एक देवता है जिनको बोलते हैं इंगई, या इसी को दूसरा नाम है इंकई, ठीक है। ट्राइब्स मा लैंग्वेज इसको बोलते हैं, ट्राइबल लैंग्वेज मा लैंग्वेज में इसको बोलते हैं इंगई या इंकई। इसी के इर्द गिर्द इनका पूरा का पूरा जो संस्कृति है वो इनका जो है सो रिवॉल्व करता है इस गॉड इंगई या इंकई के, created cattle specially for them, ठीक है ना। और इनका ये मानना है कि जो ईश्वर है, जो देवता है, उसने जो आ, ये जो कैटल्स बनाए, यानी कि जो मवेशी बनाए, जो जानवर बनाए, वो स्पेशली हमारे लिए बनाए गए हैं। And they are the custodians of the world's cattles. और यही कारण है जो मसाई लोग हैं वो पूरी दुनिया में कहीं भी कैटल अगर देखते हैं तो इसके ये कस्टोडियन, गार्जियन माने जाते हैं, प्रोटेक्टर माने जाते हैं, डिफेंडर माने जाते हैं। अगर कोई भी कैटल को अगर नुकसान पहुंचाने की कोशिश करता है तो मसाई क्या करेंगे, उससे वॉर करते हैं। They went on wars with them, ठीक है ना। So they are the great warriors just in the protection of the world's cattle, ठीक है। For Maasai life revolves around amassing and grazing large herds of the cow, ठीक है ना, and to a lesser extent to a goats. तो ये क्या करेंगे, इनका जो सबसे इंपॉर्टेंट एक्टिविटी होता है वो ये है कि काउ को इकट्ठा करेंगे, यानी कि हर्डर्स ऑफ द काउ होते हैं। साथ ही साथ जो नेक्स्ट इनके पास जो इंपॉर्टेंट एनिमल है वो होता है गोट, बकरियां, ठीक है। तो जो सबसे इंपॉर्टेंट है, जो मोस्ट चेरिस्ड एनिमल है इनके लिए, जो एक तरह के प्रॉपर्टी का भी काम करता है, दैट इज कॉल्ड काउ, ठीक है। एंड देन उनके पास है गोट्स, ठीक है। तो ये हो गया मसाई के बारे में थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन, ये आपने देख लिया। मसाई जनजाति कीनिया या ईस्ट अफ्रीका में लोग होते हैं, राइट सर एंड मैम्स। चलिए नेक्स्ट आदि हम लोग बात करें बद्दो, ठीक है। इसे बेदोइन या बेदोइन या बेदू भी बोलते हैं। ये जो लोग हैं ना, ये अरबिक स्पीकिंग नोमैडिक पीपल्स हैं। मिडिल ईस्ट में ये डेजर्ट्स में मिलेंगे। स्पेशली आप देखेंगे आप तो नॉर्थ अफ्रीका में, पूरा का पूरा अरब पेनिनसुला में, Egypt, Israel, Iraq, Syria and Jordan, इन सारे इलाकों में ये आपको जो है बद्दो देखने को मिलेंगे। बदोइन या बेदोइन बेदूज होते हैं। इसमें से अधिकांश जो आपके जनजाति जो लोग हैं, जो बद्दो लोग हैं, ये एनिमल हर्डर्स हैं who migrate into the deserts during the rainy winter season and move back towards the cultivated land in the dry summer months, ठीक है, ड्राई समर मंथ्स में, ठीक है सर एंड मैम्स। चलिए ये देख पा रहे हैं ये लोग हैं। अब ये किर्गिज पीपल हैं। किर्गिज पीपल जो है ये जो है सेंट्रल एशिया में पाए जाते हैं, मध्य एशिया में पाए जाते हैं। और अगर इनको पर्टिकुलरली हम लोग बात करें तो किर्गिस्तान, किर्गिस्तान में, मध्य एशिया में, किर्गिस्तान में इनका डोमिनेशन होता है। तो Kyrgyz people are Turkic ethnic group native to Central Asia, Central Asia में नेटिव होंगे एंड प्राइमरीली किर्गिस्तान में होते हैं ये। उसका एक जो जनजाति हमारे पास है माओरी, माओरी जो है ये देखेंगे ये न्यूजीलैंड में पाई जाती है। Maori are the indigenous Polynesian people of mainland, mainland New Zealand, ठीक है ना, न्यूजीलैंड, ठीक है, मेनलैंड न्यूजीलैंड। नेक्स्ट हमारे पास वेदास, वेदास हमारे पास है, ये जो इंडिजिनस पीपल है कहाँ के, श्रीलंका के, they are of Sri Lanka, Veddas, ठीक है। माओरी ये हो गया न्यूजीलैंड, देन हो गया वेदास, that is called Sri Lanka, ठीक है ना, श्रीलंका। ये कुछ कुछ इमेजेस हैं जिनको आप लोग देख पा रहे हैं। नेक्स्ट आई you, Yukagir tribe. Yukagir tribe जो होते हैं ये live in tundra and taiga zones of Arctic Siberia, east of Lena river in Russia, ठीक है ना। तो आर्कटिक साइबेरिया, साइबेरिया में दिखाई देंगे ये, टुंड्रा और टाइगा जोन्स में दिखाई देंगे। और जो, आ, रशिया में एक नदी बहती है दैट इज कॉल्ड लीना, उसके पूर्वी किनारे पे, लीना यानी कि पूर्वी किनारे पे आपको देखने को मिलेंगे, that is called Yukagir tribes, Yukagir tribes. Next आज हम लोग बात करें रेड इंडियंस के बारे में। रेड इंडियंस जो है कनाडा के, जो है कनाडा में मिलते हैं red Indians, North America. And जो नेक्स्ट है हमारे पास जुलू, जो कि सदर्न अफ्रीका में हमें देखने को मिलता है। तो ये कुछ ट्राइब्स है जो कि वर्ल्ड के लिए आपको, आपको ध्यान में रखना होगा, दैट इज इंपॉर्टेंट वंस मेरे ख्याल से इसको आपको याद रखना चाहिए, दीज आर इंपॉर्टेंट वन, ठीक है सर, ठीक है, सभी लोग जान जाइए, ठीक है। So these are the, uh, tribes आपके पास, आप लोगों ने देख लिया है। So these are the certain tribes, right sirs and ma'ams. चलिए, सो युकागिर हो गया, रेड इंडियंस हो गया, जुलू हो गया, ये सारे आपने ट्राइब्स को देख लिया, राइट सर एंड मैम्स, ठीक है। अभी मैं बता दूं कि आज सुबह 10 बजे वाली क्लास नहीं हुई है अपनी, उसके पीछे तकनीकी कारण थे, ठीक है, इसकी वजह से नहीं हो पाया। 7 बजे शाम तक अभी मैं देख लेता हूँ, अगर वो रिजॉल्व हो गया तो सात, शाम के 7 बजे वाली भी क्लास आपकी होगी, होगी अभी आपकी, अदरवाइज फिर मैं देख लेता हूँ कि क्या है, ठीक है, नहीं तो फिर कल से आपकी क्लासेस रेगुलर हुआ करेंगे, वो एक्चुअली मैं पहले कर दिया करूंगा उसको, तो ये डन आपका हो जाएगा, राइट सर एंड मैम्स। तो ये आपके पास है, ये सारी चीजें आप लोग देख लीजिए, ठीक है, कोविड प्रोटोकॉल फॉलो करें, ये टेस्ट सीरीज वगैरह आपका चल रहा है, इसको ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। एंड यहाँ आप देखेंगे कि जो आपका कॉम्बैट का प्रोग्राम है, ये PAWAN10 का कोड अप्लाई करके आप इसे कंटिन्यू कर लें, ठीक है। चलिए, सो पॉलिटी गुरु का जो टेलीग्राम ग्रुप है इसे ज्वाइन कर लीजिए मेरे से जुड़ने के लिए, पॉलिटी गुरु इसको ज्वाइन कर लीजिएगा, पॉलिटी गुरु का चैनल, ठीक है। और शाम में 4 बजे हम लोग मिलते हैं पॉलिटी के लिए, जहां पर लोकसभा में जो बची हुई बातें वो हम लोग करेंगे, ठीक है। और इस सैटरडे संडे को भी आपकी पॉलिटी की क्लास होगी, ठीक है ना, पॉलिटी की क्लास सैटरडे और संडे को भी होगी, ठीक है सर, सर मैम। चलिए डन सर। ये छोटा सा ट्राइब है, 10-12 ट्राइब्स हैं, इनको आप वर्ल्ड के कंटेक्स्ट में याद रखें, ये आपके काम आ जाएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। एंड फिर आज शाम में 7 बजे देखते हैं कि क्लास अपनी होती है नहीं, 4 बजे क्लास तो पॉलिटी की होगी ही होगी, फिर शाम के 7 बजे हम लोग इसको देख लेते हैं, ठीक है सर। सो मिलते हैं अगली क्लास में, till then bye bye, take care everyone, lots of love and blessings, bye.